नमस्कार पशुपालक भाइयों, आपका हमारे इस वीडियो में स्वागत है। पशुपालक भाइयों आज का हमारा टॉपिक है कि मैं स्वयं अपनी गाय या भैंस का दूध बढ़ाने के लिए कौन सा फार्मूला यूज़ करता हूँ। पशुपालक भाइयों, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक वॉच करें, जिससे कि आप कोई भी जानकारी मिस ना करें। और उसके साथ ही साथ अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी बेनिफिट हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि आपके लिए ऐसे ही और भी वीडियो बनाए। पशुपालन के साथ साथ हमारे चैनल पर खेतीबाड़ी की जानकारी भी समय समय पर प्रोवाइड करवाई जाएगी। चलिए पशुपालक भाइयों, वीडियो को स्टार्ट करते। पशुपालक भाइयों, आप अपने पशुओं को बिनोले की खली के साथ ही साथ आप उसे गेहूँ के दलिया और उसके साथ आप सोयाबीन का दलिया अवश्य मिक्स करके अपने गाय या भैंस को खिलाएँ। इससे काफ़ी शानदार बेनिफिट मिलेगा। गेहूँ का दलिया आप इस प्रकार खिलाएँ कि आपके गाय या भैंस कितना दूध दे रहा है। प्रत्येक दो किलोग्राम दूध पर एक किलोग्राम गेहूँ का दलिया अवश्य खिलाएँ। किसान भाइयों या पशुपालक भाइयों, उसके साथ ही साथ आप केवल एक किलोग्राम ही बिनोले की खल यूज़ करें, क्योंकि पशुपालक भाइयों बिनोले की खली का ज़्यादा कीमत होती है, इसीलिए आप उसे एक किलोग्राम ही यूज़ करें, जिससे कि आपके दूध में फैट बढ़े। उसके साथ ही साथ आप सरसों का तेल भी अवश्य इस्तेमाल करें, इसका भी काफ़ी अहम योगदान फैट बढ़ाने में होता है। सो पशुपालक भाइयों, आप इस फार्मूले का अवश्य उपयोग करें, काफ़ी शानदार बेनिफिट है। अगर इसके साथ ही साथ आप चाहे तो कैल्शियम की बोतल जो कि लिक्विड फॉर्म में आती है, उसे 100 एम एल प्रतिदिन फीड में मिलाकर अपने पशुओं को दे, इससे भी काफ़ी शानदार बेनिफिट है। तो पशुपालक भाइयों, आप गेहूं या सोयाबीन को दलिया बनाकर आप बिनोले की खर और उसके साथ आप 100 एम एल सरसों का तेल, इन तीनों या चारों को मिक्स कर अपने गाय या भैंस को खिलाए, काफ़ी शानदार बेनिफिट है इसका। चलिए किसान भाइयों, धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।